इस क्वेश्चन में PbO2 से PbO बनने का डेल्टा जी दिया हुआ है, नेगेटिव है एट 298 केल्विन, ठीक है। और SnO2 से SnO formation का डेल्टा जी क्या है, पॉजिटिव है। तो ध्यान देना, जब भी डेल्टा जी क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो प्रोसेस क्या होता है, स्पॉन्टेनियस होता है, यानी प्रोसेस खुद से क्या होगा, ऑकर करेगा। तो ध्यान देंगे PbO2 में Pb का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है, प्लस फोर है, और PbO में क्या है, प्लस टू है। तो इसका मतलब लेड जो है प्लस फोर से प्लस टू मूव करेगा जब आपका टेम्परेचर क्या होगा, टू नाइन्टी एट केल्विन होगा, क्योंकि इस पॉइंट पे इसका डेल्टा जी क्या है, नेगेटिव है। यानी हम बोल सकते हैं कि लेड का प्लस फोर और प्लस टू में प्लस टू स्टेट क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा। अगर बात करते हैं हम टिन का, तो टिन का जो है प्लस फोर स्टेट से प्लस टू स्टेट जाने का जो प्रोसेस का डेल्टा जी है पॉजिटिव है, यानी प्रोसेस का स्पॉन्टेनियस नहीं है, तो हम बोल सकते हैं कि इस कंडीशन में टिन का प्लस फोर स्टेट क्या होगा, ज़्यादा स्टेबल होगा। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा मोस्ट प्रोबेबल ऑक्सीडेशन स्टेट होगा लेड एंड टिन का, तो सिंपली आपको बोलना है लेड का प्लस टू स्टेट ज़्यादा स्टेबल होगा एंड एस एन का यानी टिन का प्लस फोर स्टेट ज़्यादा स्टेबल होगा, यानी ऑप्शन जो डी होगा हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।